आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आइए अब प्रश्न हल करते हैं। दांत और जीभ के स्पर्श में बोले जाने वाले वर्ण को क्या कहते हैं? हमारे विकल्प दिए गए हैं मूर्धन्य, दंत्य, दंतोष्ठय, कंठोष्ठय। ठीक है, तो आइए इस प्रश्न को हम हल करते हैं। प्रश्न में क्या पूछा गया? दांत और जीभ के स्पर्श में बोले जाने वाले वर्ण को क्या कहते हैं? तो पहला वाला विकल्प दिया है मूर्धन्य। मूर्धन्य वे वर्ण हैं जिनका उच्चारण मूर्धा से हो, जिनका उच्चारण मूर्धा से हो, मूर्धा से हो। उदाहरण री, ट, ठ, ढ इत्यादि। ठीक है, दूसरा दूसरा वाला क्या है? दंत्य। दंत दांत और जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाली वर्ण को हम दंत कहते हैं। दांत और जीभ से, जीभ के स्पर्श से बोले जाने वाले दंत को हम दांत कहते हैं। उदाहरण, इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं? त, थ, द, ध, न। ठीक है, तीसरा क्या दिया है? दंतोष्ठय। तीसरा क्या दिया गया है? दंतोष्ठय, जिसका उच्चारण ऊपर वाले दांत और नीचे वाले होठ को मिलकर होता है उसे हम दंतोष्ठय कहते हैं। जिसका उच्चारण ऊपर वाले दांत और नीचे वाले होठ को मिलाकर होता है उसे हम दंतोष्ठय कहते हैं। इसका उदाहरण कौन कौन सा है? इसका उदाहरण व है, वह वर्ण आता है। चौथा क्या दिया गया है? कंठोष्ठय। जिन जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और ओठों से होता है उसे हम कंठोष्ठय कहते हैं। जिन वर्णों का उच्चारण कंठ और ओठों से होता है उसे हम कंठोष्ठय कहते हैं। उदाहरण कौन कौन से वर्ण आते हैं?
ओ, औ। ठीक है? तो इस प्रश्न के हिसाब से हमारा कौन सा उत्तर होगा? दूसरा वाला सही होगा। पहला वाला, तीसरा वाला और चौथा वाला गलत होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।